नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। nrc और CAA की जो लड़ाई है, विपक्ष और bjp की आर पार लड़ाई चल रही है। जी हाँ, बता दें आपको कि CAA को लेकर जहां विपक्ष लगातार हमलावर है bjp सरकार पर, तो वहीं bjp सरकार ने कड़े कदम भी उठाए हैं। इसको लेकर जनता को जागरूक करने के लिए उन्होंने रैली का आयोजन किया है। वहीं उनका कहना है कि जनता को भ्रमित किया जा रहा है। वहीं बता दें आपको कि बीजेपी नेता ने जो बयान दिया है, एक तरह से कहा जाए तो मुसीबत खड़ी हो सकती है, जिस तरह से उन्होंने विपक्ष, विपक्ष की तुलना कंस से कर दी है। जी हाँ, उन्होंने Twitter पर कहा है कि CAA nrc नहीं हुआ, देवकी का आठवां पुत्र हो गया, जिसके आते ही, जिसके जब पैदा होते, पैदा होने से पहले ही कंस को अंत नजर आने लगा है। और इसी तरह उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधा है और ये बात कहीं ना कहीं मुसीबत खड़ी कर सकती है। जिस तरह से बता दें आपको कि बीजेपी नेता kailash vijayvargiya ने Twitter पर ट्वीट करते हुए कहा है कि nrc CAA ना हुआ, ये तो देवकी का आठवां पुत्र हो गया। इस तरह से जो बयान सामने है, आया है, उस पर कहीं ना कहीं मुसीबत खड़ा हो सकता है। बता दें आपको कि CAA को लेकर जहां देश भर में विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, महिलाएं भी इसका विरोध प्रदर्शन कर रही हैं, मुस्लिम महिलाओं ने भी इसका विरोध किया है। इन सब बातों को लेकर अगर बताया जाए तो यहाँ पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने भी यहाँ पर modi सरकार की नौ झूठ के बोलने का आरोप लगाया है, यानी कि CAA को लेकर जहां विपक्ष लगातार हमलावर है, तो वहीं जिस तरह से अमित शाह ने भाषण में अपने CAA को लेकर जिस तरह से बोला है, यहां पर बता दें आपको कि CAA को लेकर उन्होंने कहा है कि CAA पर वो बहस के लिए चुनौती देते हैं। राहुल गांधी और विपक्ष के जो पार्टी है उन पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि वो बहस की चुनौती देते हैं। वहीं इस पर पलटवार भी किया गया विपक्ष की तरफ से। ओवैसी ने भी कहा कि जिस तरह से अमित शाह जो है न्योता दे रहे हैं बहस के लिए, क्या वो मुझसे बहस करेंगे? वहीं जिस तरह से कपिल सिब्बल ने भी कहा कि नौ झूठ बोलने का आरोप लगाया है, जिस तरह से चुनौती दिया जा रहा है उसको लेकर नौ झूठ बोलने का आरोप लगाया है। वहीं अगर बात करें तो कांग्रेस नेता पी chidambaram की अगर बात की जाए तो उन्होंने भी bjp सरकार पर हमला बोला था। उन्होंने कहा था कि वो जनता के सवाल को नहीं लेती है, यानी कि bjp सरकार जनता के सवालों को नहीं लेती है, रैली का आयोजन करती है और अपनी बातों को ही रखती है, जनता के सवालों को नहीं सुनती है। वहीं उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो है वो जनता के सवालों को लेने के लिए तैयार है, यानी कि CAA की को लेकर bjp और विपक्ष में आर पार की लड़ाई चल रही है। बता दें आपको कि CAA जिस तरह से bjp सरकार का कहना है कि CAA किसी की नागरिकता नहीं छीनती है, ये नागरिकता देने के लिए है जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए अल्पसंख्यक हैं, यानी कि यहाँ पर जिस तरह से मुस्लिमों को शामिल नहीं किया गया है, वहीं जो अल्पसंख्यक है, गैर मुस्लिम जो भी है उनको नागरिकता दी जाएगी। तो वहीं अगर बात करें जिस तरह से मुस्लिम को यहाँ पर शामिल नहीं किया गया है, इस पर जो है विरोध प्रदर्शन हो रहा है। वहीं अगर बात करें CAA को लेकर तो CAA 10 जनवरी से लागू हो चुका है, लेकिन कई राज्य ऐसे हैं जो इसे लागू करने से इनकार कर रहे हैं। इसी बात पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने कहा था कि अगर इस पर इनकार किया जा रहा है तो ये असंवैधानिक होगा। CAA को असंवैधानिक तो बताया ही, इसको लेकर इसी के साथ ही उन्होंने अगर कोई राज्य इस पर लागू करने से इनकार करती है तो उसे भी असंवैधानिक बताया। वहीं बता दें आपको कि CAA के खिलाफ 140 से भी ज़्यादा याचिकाएं दायर की गई हैं और वैसे में अगर देखा जाए तो लगभग दो से चार हफ्ते का वक्त दिया गया है केंद्र सरकार को और जवाब मांगा गया है इसको लेकर। वहीं अगर CAA की बात करें तो देश भर में तो लागू हो चुका है, लेकिन कई राज्य जो कि गैर bjp राज्य हैं जो वहां पर इसे लागू करने से इनकार किया जा रहा है। वहीं अब देखना होगा कि क्या देश भर में CAA लागू हो पाएगा। और जिस तरह से kailash vijayvargiya ने यहाँ पर जो है बयान दिया है, उन्होंने कहा है कि CAA nrc नहीं हुआ, देवकी का आठवां बेटा हो गया है और इसी को लेकर उन्होंने तंज कसा है और कंस को अपना अंत नजर आने लगा। यानी कि उन्होंने जिस तरह से कहा कि सी ए nrc नहीं हुआ, देवकी का आठवां बेटा हो गया, पैदा होने से पहले ही कंस को अपना अंत नजर आने लगा है। खैर, आपको ये आपको ये जानकारी कैसी लगी, आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।